बॉलिवुड कैफे आज एक्स्प्लेंग कर रहा है एक पॉलिश मूवी इस मूवी में मदर और डॉटर दोनों एक ही लड़के से अट्रेक्टेड होती हैं यह फिल्म पॉलेंड फिल्म फेस्टिवल की 2017 की एवार्ड विडिंग मूवी है जो कि 2017 में रिलीज हुई थी इस मॉम इवा और डॉटर जुलका एक शॉपिंग मॉल में शॉपिंग कर रही है आज जुलका का 18 बर्थडे है इसलिए वो बर्डे सेलिब्रेट करने के लिए कुछ सामान खरीदने के लिए दोनों यहां पे आई हुई है जुलका ने भी अपने कुछ खास फ्रेंड्स को पूलाता है एड्रियन को जब जुलका की मॉम देखती है तो उसके चेहरे की खुसी अचानक से गायब हो जाती है जुलका की मॉम जुलका को पूछती है कि यह यहां पे क्या कर रहा है वो कहती है कि तुमने कहा था कि तुमने इस लड़के से मिलना बंद कर दिया है लेकिन जुलका अपनी मॉम की बात को इग्नॉर करते हुए बाहर चली जाती हैं जुलका की मॉम देखती हैं कि जुलका अपने बॉइफरेंड से मिलके काफी खुस हैं एड्रियन जुलका का काफी टाइम से बॉइफरेंड था जुलका एड्रियन से काफी जादा प्यार करती थी ले अपने साथ ले आया हूँ अब मेरे फादर घर में कैसे एंटर करेंगे तो जुलका थोड़ी डिसपर्ट होती है और वो कहती है कि अब क्या तो एड्रियन कहता है कि देखते हैं जुलका को किस करते हुए देखके जुलका की मौम कहती हैं कि इधर आओ और यह सामान सही से दिखा ही करता था इन दोनों के बीच में अनकही रोमांटिक टेंसन साफ दिखाई पड़ती थी जुलका की मौम कार ड्राइव करके लेक हाउस पर जुलका का बड़े सेलिब्रेट करने के लिए आ जाती हैं और डिक्की से सामान निकालके जुलका को देती हैं और उसको कहत हैं कि उपर जाके सारी विंडोज खोल देना जाते समय जुलका एड्रियन को कहती हैं कि आजओ तुम भी आजओ मैं तुमें अपना घर दिखा देती हूं लेकिन एड्रियन कहता हैं कि तुम चलो मैं भी कुछ सामान लेके आता हूं लेकिन जुलका की मौम एड्रियन से बि एड्रियन को पता था कि जुलका की मॉम का behavior उसके लिए कुछ जादा सही नहीं रहता है, इसलिए वो without any reaction घर के अंदर चला जाता है, एड्रियन घर के अंदर आता है और जुलका की मॉम से बात करना चाता है, लेकिन वो जुलका की मॉम से काफी ड़ता है, क्योंकि उसको पता हैं कि वो कुछ भी कहेगा, उसकी मॉम का अंसर नो ही होने वाला है, तो भी वो हिम्मत करके कहता हैं कि जुलका ने मुझे invite किया था, अब अगर मैं यहां से चला जाओंगा, तो जुलका को अच्छा नहीं लगेगा, और उसका birthday spoil हो जाएगा, क्या आप ऐसा चाहती है क्या birthday spoil हो जाए, लेकिन जुलका की मॉम बिना कुछ जवाब दिये ही, सामान उठक के वहां से store room की तरफ चली जाती है, जुलका की मॉम का कोई जवाब नहीं पाकर, एड्रियन फिलाल के लिए यहीं पे रुक जाता है, तो थोड़ी देर बाद में, जुलका उसकी मॉम को कहती ह कि हम लैक में स्विम करने के लिए जा रहे हैं, तो जुलका की मॉम एड्रियन की तरफ देखते हुए जुलका को कहती है, कि हमें अभी केक बनाना चाहिए, लेकिन जुलका कहती हैं कि अभी तो बारा ही तो बजे हैं, हमारे पास बहुत सारा टाइम पड़ा है, और वो स्व अभी भी एड्रियन में ही अठका हुआ होता है वो काम में बिलकुल भी कॉंसेंट्रेट नहीं कर पा रही है पता नहीं क्या ऐसी चीज है जो बार बार उसको एड्रियन की तरफ खीचे जा रही है जुलका की मॉम जब खुद को नहीं रोक पाई तो वो घर से बाहर आके लग जाती है और अपने लेक हाउस को लेटन से सजाती है जुलका की मॉम घर को बर्थडे पार्टी के लिए तयार करती है लेकिन उसके चेहरे पे अब वो खुशी नहीं है जो सुबह एड्रियन के आने के पहले थी जो खुशी उसके चेहरे पे सौपिंग मॉल में थी और बिलकुल जुलका की मॉम के पीछे खड़ा हो जाता है जुलका की मॉम को रेलाइज हो जाता है तो वो पूस्ती है कि तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो जुलका की मॉम डर के मारे एड्रियन की तरफ देखती हैं कुस देर बाद में एड्रियन कहता है कि जुलका ने मुझ से हिल नहीं रही थी, एर्डरियन बिल्कुल करीब आके बोलता है कि प्लीज मैम मुझे रहने दीजे, प्लीज मुझे जुलका के बर्थडे में सामिल होने दीजे, जुलका की मोम थोड़ा सोचते हुए बोलती हैं कि sunscreen तो bathroom में रखी हैं मैं लेकर आती हूँ और वो adrian से दूर हट जाती है bathroom में जाते हुए जुलका की mom adrian को कहती हैं कि अगली बस एक घंटे के अंदर आने वाली है तुम अपने घर चले जाना फिर जुलका की mom bathroom में चली जाती है और गहरी सांस लेती है उसको नहीं पता कि वो क्या कर रही है हो थोड़ा पानी पीती है और सोफती है कि वो Adrien से इतना attracted feel क्यों करती है उसको ये बाद समझ में नहीं आती, वो sunscreen लेती है और Adrien को दे देती है एड्रियन अब लेक में स्विम कर रहा था तो पीछे से जुलका की मॉम उसको देखती है और थोड़ी देर बाद में घर के अंदर चली जाती है साम का समय हो चुका होता है एड्रियन और जुलका दोनों स्विम करके वापस घर पर आ जाते हैं तो जुलका मॉम के डेकोरेशन को देखती है और वो कहती है कि मॉम ने ये लेटरंस क्यों लगा दिये तो जुलका उसकी मॉम को पूछती है कि एडरियन के डडर ने एडरियन को कौल क्यों नहीं किया तुम्हें क्यों कौल कर दिया तो जुलका की मॉम कहती है कि तुम दोनों स् ceuxिम कर रहे थे और लैक के पास प्रॉपर नेटवर्क नहीं आता है इसलिए उन्होंने मुझे call किया है अब Adrian को वापस जाना पड़ेगा Adrian अपना phone देखता है और उसको पता है कि यहां network की कोई problem नहीं है इसलिए वो जुलका की mom के पास जाके कहता है कि मुझे पता है कि मेरे father ने आपको call नहीं किया है कि मैं मैं आपकी daughter से प्यार करता हूँ I am in love यह बात सुनके जुलका की mom बहुत हस्ती है जैसे कि Adrian बिल्कुल ही जूट बोल रहा है वो कहती है कि तुम कितने बेसर्म लड़के हो तुमें पता है न क्योंकि जुलका की mom को पता था कि वो जुलका का boyfriend होने के साथ साथ वो उसके साथ भी काफी flood करता है तब ही जुलका आती है और कहती है कि keys मिल गई है ले जाओ तो Adrian कहता है कि आता हूँ एक मिनट और जाते समय वो जुलका की mom को कहता है कि ये मेरे बस में नहीं है मैं जुलका से सच में प्यार करता हूँ जुलका की mom और Adrian के बीच में एक अनकही romantic tension अब जादा बढ़ रही थी ये दोनों एक दूसरे के करीब तो आना चाते थे लेकिन जुलका की mom का moral inhibition इन दोनों को करीब आने से रोक रहा था अब Adrian कीज लेके अपने घर की तरफ जाने वाला होता है तो किचन की विंडो से जुलका की mom देखती हैं कि जुलका और Adrian दोनों बाते कर रहे हैं और जुलका Adrian को पूछ रही हैं कि वापस आओ गे ना तो Adrian कहता है कि शुर मैं जरूर आऊंगा और वो दोनों एक दूसरे के साथ थोड़ा रोमांस करते हैं और फिर वहाँ से Adrian चला जाता है Adrian के जाने से जुलका की mom जैसे थोड़ी रिलेक्स हो गई और उसने गहरी सांस ली जुलका अंदर आके अपनी mom से पूछती है कि mom आप Adrian से इतनी नफरत क्यों करती हो तो Adrian की mom पूछती है कि क्या तो जुलका अपना question repeat करती है कि आप Adrian से इतनी नफरत क्यों करती हो जुलका की mom को समझनी आया कि इस बात पर वो कैसे react करे तो जुलका कहती है कि एड्रियन आपके बारे में दिन में बार बार पूछ रहा था कि अपनी मॉम के बारे में कुछ बताओ तो उसकी मॉम कहती है कि फिर तुमने क्या बताया मेरे बारे में तो जुलका कहती है कि मैंने उसको बताया कि मेरी मॉम कुछ दिनों पहले naked swimming के लिए गई थी जिसकी वज़े से हमारे neighbors ने complain कर दी थी और हमारे गाओं के administration ने मेरी मॉम को इस बात के लिए warn किया था कि वो आगे से lake में naked swimming करने के लिए नहीं जाए तो इस बात पे जुलका की मॉम काफी surprise हो जाती है कि ऐसी private बात उसने उसके boyfriend Adrian को बता दी है जुलका बात को कारते हुए कहती है कि milk नहीं है क्या मुझे cake बनाना है तो उसकी मॉम काम को वहीं पे छोड़ते हुए वो कहती है कि milk तो हम खरीद के लाए थे तो जुलका कहती है कि यहाँ पर तो नहीं है तो जुलका की मॉम मिल्क को ढूनने के लिए store room की तरफ जाती है वो देखती है कि वहाँ पे बहुत सारे milk की bottles पड़ी हुई है जिसको cake और cream prepare करने के लिए वो shopping mall से खरीद के लाए थे लेकिन जुलका की मॉम जुलका को कहती है कि milk तो है नहीं मुझ लेक हाउस से दूर city की तरफ जाती है एड्रियन अब तक थोड़ी ही दूर पहुँचा था क्योंकि वो पैदल चल रहा था जुलका की मॉम कार लेके उसके पीछे जाती है और उसको अंदर बैठने के लिए कहती है एड्रियन चुपचाप कार में बैठ जाता है और जुलक की मॉम कार चलाती रहती है ये दोनों एक दूसरे से कुछ भी बात नहीं कर रहे थे काफी देर तक जुलका की मॉम कार चलाती रहती है और इन दोनों के बीच में एक awkward टाइप का silence रहता है थोड़ी दिर बाद में जुलका की मॉम एक सुनसान सी जगत देख के अपनी कार को रोक देती है लेकिन अभी भी ये दोनों एक दूसरे से बात नहीं कर पा रहे थे जुलका की मॉम उदास मन से एड्रियन की तरफ देखती है तो एड्रियन अपने दोनों हातों से जुलका के मॉम के चेहरे को सेलाता है जुलका की मॉम एड्रियन के physical attraction से अब हार चुकी थी और अपने आपको उसने एड्रियन के हवाले कर दिया और अब ये दोनों मिलके कार में intimate होते हैं इंटिमेट होने के बाद में एड्रियन टॉयलेट करने के लिए कार से बाहर चला जाता है तो जुलका की मॉम देखती है कि उसके फोन पर जुलका का कॉल आ रहा है लेकिन व वो अपनी डिजायर के आगे मजबूर होके एड्रियन के साथ intimate होई थी बलकि वो दिमाग से नहीं चाती थी कि वो एड्रियन के close भी रहे इसलिए वो हमेशा उससे दूर रहने की कोशिस करती और उसको जब भी वो घर पे आता उसको घर से बाहर निकाल देती लेकिन जुलका की मॉम को दे देता है और फिर से जुलका की मॉम के close आने की कोशिस करता है लेकिन जुलका की मॉम अब उसमें कुछ खास इंट्रेस्ट नहीं दिखा रही थी और वो कहती है कि चले जाओ यहां से प्लीज तुम चले जाओ यहां से एड्रियन कुछ देर सोचने के बाद में कार्ड से नीचे उतर जाता है और वो वहां से चला जाता है जुलका की मॉम अपनी सिगरेट खतम करती है गहरी सांस लेती है और फिर घर की तरफ निकल जाती एड्रियन अब चला गया है तो जुलका की मॉम सोचती है कि अब वो जाके अपनी डॉर्टर का तो वो देखती हैं कि घर का सारा डेकोरेशन बिखरा पड़ा है जो लेटरंस उसने लगाए थे अब वो नीचे उत्रे हुए हैं और कुछ तो तूटे हुए भी हैं ये देख के जुलका की मॉम को बड़ा अजीब लगता हैं वो घर के अंदर जाती हैं तो देखती हैं कि money mood mode पे था जुलका की मॉम पूसती हैं कि तुमने cake कैसे बना दिया तो जुलका केती हैं कि मुझे milk मिल गया था वो store room में रखा हुआ था ये सुनके जुलका की मॉम थोड़ी घबरा जाती हैं और वो जुलका को पूसती हैं कि तुमने decoration क्यों हटा दिया आज तो तुमारा birthday तो जुलका कहती हैं कि कोई पार्टी नहीं होगी यहाँ पर जुलका की मॉम को अंदरे अंदर काफी डर लग रहा था जुलका कहती हैं कि एड्रियन ने मुझे मैसेच किया हैं कि वो नहीं आएगा और अब वो जिन्दगी में कभी भी उससे नहीं मिलेगा जिसकी वज़े से जुलका को बहुत ज्यादा हर्ट हुआ और वो काफी रूई और अभी भी काफी रो रही है जुलका की मॉम नीचे बैटती है जुलका को कंसोल करने की कोसिस करती है तो जुलका कहती है कि मॉम आप हमेशा से सही ती आप सही कहती थी के एड्रियन अच्छा लड़का नहीं है देखो आज birthday के दिन उसने मुझसे break up कर लिया। उसने मेरा birthday पूरी तरह से spoil कर दिया। मॉम आप उसके बारे में बिल्कुल सही थी। और जुलका यहाँ पे काफी रोती है। जुलका की मॉम जुलका को गले लगा देती है। लेकिन जुलका को नहीं पता कि उसकी मॉम नहीं एड्रियन को बार-बार यहां से जाने के लिए कहां और अब वो खुद एड्रियन के साथ रोमांटिकली इन्वॉल्फ होके आई है जिसकी वज़े से सायद एड्रियन ने उसको मैसेज कर दिया कि अब वो उसमें इंट्रेस्टेड नहीं है और जुलका की मॉम जो अपनी डॉटर के 18 बर्थ डे को सेलिबरेट करने के लिए इतनी एक्साइटेट थी आज उसी ने अपनी बेटी के बर्थ डे के साथ साथ उसकी लव लाइफ को भी भरबाद कर दिया है और इसी के साथ ये मूवी एंड हो जाती है मूवी का एक्स्प्रेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा